हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा पूरे शरीर में खुजली के बारे में। खुजली क्या होती है, पूरे शरीर में खुजली होने के कारण क्या है, पूरे शरीर में खुजली होने पर कौन-कौन सी जांच करवानी चाहिए, पूरे शरीर में खुजली होने के घरेलू इलाज क्या हैं, पूरे शरीर में खुजली होने पर एलोपैथिक इलाज क्या है, एलर्जी होने पर कौन से डॉक्टर को दिखाना चाहिए, पूरी डिटेल्स जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। खुजली क्या होती है? खुजली एक असहज, परेशान करने वाली सनसनी है जो आपको अपनी स्किन को रगड़ने या खरोंचने के लिए उकसाती है। मेडिकल लैंग्वेज में इसे pruritus कहा जाता है। ये dry skin, pregnancy और skin disease या liver disease की वजह से हो सकती है। खुजली adults में आम है क्योंकि उम्र के साथ स्किन स्वाभाविक रूप से ड्राई होती चली जाती है। ये शरीर के एक क्षेत्र तक सीमित रह सकती है या पूरे शरीर में या कई अलग-अलग क्षेत्रों में हो सकती है। आपको खुजली होने के कारण के आधार पर अपनी स्किन नॉर्मल दिखाई दे सकती है या लाल या खुरदुरा हो सकती है या उसमें दाने या छाले हो सकते हैं। पूरे शरीर में खुजली होने के कारण जिनकी स्किन ड्राई होती है उनमें खुजली होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। पानी कम पीने से भी खुजली बढ़ सकती है। कुछ लोगों को धूल से एलर्जी, खाने से एलर्जी और कपड़ों से एलर्जी या घर में पालतू जानवर है जैसे डॉग है, कैट है तो उनसे भी एलर्जी हो सकती है। इसके अलावा जिन लोगों में खून की कमी है, anemia है या कोई कीड़ा आपको काट गया है तब भी खुजली होने के चांसेस बढ़ सकते हैं। अगर बिस्तर में कीड़े हैं, खटमल है तो इसकी वजह से भी खुजली हो सकती है। कुछ बीमारियों में भी शरीर में खुजली हो सकती है। अगर किसी को अर्टिकारिया है, डायबिटीज़ है, थायराइड की समस्या है, liver disease है, किडनी की बीमारी है, स्किन अल्सर है, एक्जिमा है, सोराइसिस है, हार्मोन इनबैलेंस है, नर्वस प्रॉब्लम है, दाद है, कैंसर है जैसे स्किन कैंसर या माइलोमा या लिम्फोमा, तो इसकी वजह से भी खुजली हो सकती है। पूरे शरीर में खुजली होने पर कौन सी जांच करवानी चाहिए, जैसे सीबीसी यानी complete blood count, H B A one C, fasting P P, L F T यानी liver function test, thyroid profile test, total I G E test, allergy profile, veg non veg, inhalant drug, ये सभी टेस्ट प्रेस्क्राइब किए जा सकते हैं। पूरे शरीर में खुजली होने का घरेलू इलाज। नीम के पानी से नहाएं, नीम का पानी पी सकते हैं, स्किन पर एलोवेरा लगा सकते हैं, मुल्तानी मिट्टी का लेप हफ्ते में दो या तीन बार लगाएं, रोजाना डेटॉल के पानी से नहाएं, डेटॉल का साबुन भी यूज़ कर सकते हैं। यदि आपकी स्किन ड्राई है तो मॉइस्चराइज़र वगैरह लगा सकते हैं, सेब का सिरका लगा सकते हैं, बेकिंग सोडा आदि का इस्तेमाल करने से राहत मिल सकती है। पूरे शरीर में खुजली का एलोपैथिक इलाज जैसे antihistaminic drugs, diphenhydramine H C L, levocetirizine, anti allergic drugs, pheniramine, एलर्जी को दूर करने के लिए कुछ क्रीम जैसे लोकलाइज्ड Itching फंगल इन्फेक्शन, इनमें बेटनोवेट जीएम, कैंडिड, ये सभी क्रीम का यूज़ कर सकते हैं। खुजली को रोकने के लिए क्या खाएं, जैसे फलियां, सोयाबीन, छोले, विटामिन सी युक्त पदार्थ जैसे नींबू, संतरा और संतरे का रस, एवोकैडो, ड्राई फ्रूट्स, आयरन युक्त खाद्य पदार्थ जैसे चुकंदर, पालक, नारियल का तेल भी लगा सकते हैं और खाने में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। क्या नहीं खाना चाहिए, जैसे मूंगफली, अंडे, मछली, सोए, सेलफिश से भी एलर्जी हो सकती है। खुजली होने पर कौन से डॉक्टर को दिखाना चाहिए? खुजली होने पर स्किन स्पेशलिस्ट को दिखा सकते हैं, डर्मेटोलॉजिस्ट को भी दिखा सकते हैं। अगर आपके शहर में ये दोनों डॉक्टर नहीं हैं तो आप जनरल फिजिशियन को भी दिखा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thanks for watching this video.